वक्त आपका है, चाहो तो सोना बना लो या फिर सोने में गुजार दो। जीत तो मैंने पहले ही लिया था जब मैंने सोच लिया था, क्योंकि इतनी मेहनत करो कि दुनिया तुम्हें पागल कहने लगे, और जब दुनिया तुमको पागल कहने लगे तो समझो कि तुम सही रास्ते पर हो, क्योंकि हमें सिर्फ ये सिखाया गया है माँ बाप से कि आप सिर्फ अपना काम मेहनत से करो, जो करो सिंसियरली करो, उसके बाद जो रिज़ल्ट आएगा वो अच्छा ही होगा, उसमें कोई गम नहीं होगा। शायद तुम अपनी ज़िंदगी में कुछ और करना चाहते हो, वह जो भी हो उसके लिए भी डिसिप्लिन का होना ज़रूरी है, क्योंकि पाँच प्रतिशत लोग सिर्फ सोचते ही रहेंगे, करेंगे कुछ नहीं, और पाँच प्रतिशत लोग मेहनत करेंगे कि चलो वहाँ तक पहुँचते हैं, लेकिन मेहनत करते करते वह गिव अप कर देते हैं, तो वह चीज़ रुक जाती है। और जो बार बार गिर कर उठता है ना, वही सितारों को छू पाता है। किसी ने खूब कहा है कि खेल ताश का हो या ज़िंदगी का, अपना इक्का तभी दिखाना जब सामने वाला बादशाह हो। बहुत सारे जो हमारे गोल्स होते हैं ना, सपने हैं ना, वह इसी वजह से समाप्त हो जाते हैं कि हम चाहते हैं कि वो फटाफट से सब कुछ हो जाए। तो मैं चाह रहा हूँ अगर वह नहीं होता तो हम उसको छोड़ देते हैं, जो कि ये तरीका ठीक नहीं है। फटाफट से कभी कुछ नहीं होता। ज़िंदगी का सबसे कड़वा सच मृत्यु है और ज़िंदगी का सबसे मीठा फल परिवार का प्यार होता है, क्योंकि पिता का घर कभी जर्जर नहीं होता, खूबसूरत उससे कोई मंजर नहीं होता। बसते हैं जहाँ सपने बचपन के, उससे सुंदर कोई मंदिर नहीं होता।